हेलो वेलकम तो माई चैनल वॉंगल दीपानिता आज में आप सभी केशा शेयर करने वाली हूँ कैसे आप बीबी और सीसी क्रेम बना सकते हो वह भी घर पर बाजार में तो बहुत सारे बीबी और सीसी क्रेम मिलते हैं लेकिन कभी-कभी होता है कि आना वह आपके स्कीन से मैच नहीं करता है कभी तोड़ा डार्क हो जाता है कभी तोड़ा ब्राइट हो जाती है इसलिए आप अपने स्कीन टोन से मैच करके अपने बीबी और सीसी क्रेम बना सकते हो और बाजार में जो बीबी और सीसी क्रेम मिलता हो तो महेंगे भी होता है लेकिन यह बिल्कुल भी मह ठैंगा नहीं होगास इसको अब बहुत देट तक स्टोर भी कर सकते हो अगर at the में मेरे सोग्म मेरे चनल को को अगर शुरू करने से पहले अगर अपने मेरे चानल कोivas कर नहीं किया है तो पहले मेरे चनल को सब्सक्राइब भीन और बेल बटन के क्लिक कर लेना ताकि आप मेरे आगे आने वाले वीडियो अब देख सको चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ इस बीबी क्रीम को तियार करने के लिए हमें चाहिए फाउंडेशन अब कोई भी फाउंडेशन यूज कर सकते हो यह अपका मर्जी है मैं यह पर ल यूज करने वाली हूं और यह मुझे परसोनली यह बभी ऐस क्रीम जो बहुत अच्छे लगते और मैं हमेसे यह यह यूज करती हूं उसके बाद हमें चाहिए होगा यह सांस्क्रीम मैं यह पर रियल सची का सांस्क्रीम यूज करना है वाली हूँ और यह मैठ फिरिज देता है आप कोई भी सांस्क्रिम ले सकते हो और हमें चाहिए यह कॉम्पैक तो चलिए दिखाती हूँ मैं इसका प्रोसेस इस बीबी क्रिम को बनाने के लिए एक बोल लेना है और उसमें यह मॉस्टराइजर क्रिम थोरे से ल हमें इसमें एड करना है अपना फाउंडेशन और इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से उसके बाद लेना है सांस्क्रिम यह यह वी एल सी सी कर जो सांस्क्रिम था उसको लेना है और उसको भी अच्छी तरक पैसे उसको लाना है अच्छी तरक पैसे जब यह मिक्स हो जाएगा उसमें जो कॉम्पैक पाउडर है हमारा इस तरह के पाउडर फॉर्म में हम लोग इसको यह पाउडर कर लेंगे और इसको भी लेना है देखो इतना अच्छा क्रिम के लिए यह क्वांटिटी ठीक है इसको अच्छे से इसको मिक्स करेंगा है बहुत ही अच्छी तरक पैसे इसको मिक्स करेंगा होगा है यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब हमें इससे चेक कर लेंगे हमारे स्कीन टोन से यह मैच करता है या नहीं तो थोड़ा सा लेना है इसको ऐसे और ऐसे लेकर थोड़ा सा लेन करके देखना है क्या यह ठीक है और नहीं मेरे स्कीन के लिए यह तो बिल्कुल ठीक है अगर अब को ठीक ना लगे तो अब पाउंडेशन को ज्यादा या कम करके इसको बना सकते हो और इसको आप कोई भी कॉंटेनर में इस तरिके से और कोई भी एमटी कॉंटेनर में इसको आप स्टोर करकर रख सकते हो महिनों के लिए अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना, स्यार करना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना थैंक यू